नमस्कार आप देख रहें न्यूज बाइसकोप मैं हूँ आपके साथ सौरफ सिंग मांग को लेकर हम यहां केंद्रिय अध्यक्ष मुलवाशी सदान के हैं उनसे हम जुड़ते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर क्या कुछ उनकी मुख्य मांग है और क्यूं धरने परदर्सन पे उनको बैठना पड़ रहा है सर्क्या कुछ आपनों की मांग है और 65% है और मुलवाशी सदानों के सहाधत से एराज का गठन हुआ राज बनने के बाद सदानों को दरकिनार कर दिया गया कोई भी सरकार सदानों के बारे में उनके डेवलोमेंट के बारे नहीं सुचती है हम लोग लंबे समय से अपनी मांगों को रखते हैं जब एराज के लि लड़ते थे तब यह संभव नहीं हो सका जैपाल सिंग मुंडा ने आदीवाशी महासाभा को इसके लिए भंग किया था वो जानते थे कि जब तक मुलवाशी सदान इसमें नहीं जुड़ेंगे तब तक एराज नहीं बनेगा तब उन्होंने आदीवाशी महासाभा को भं परखन पाड़ी बनाया उसके बाद सदानों का भी इसमें योगदान रहा सहाधत हुई उसके बाद राज का निर्मान हुआ लेकिन आज राज बनने के बाद राज बनने के बाद हमारा एक एक कधिकार को चीना जा रहा है जैसे 112 परखंडों में जो पंचाइद का चुना हु उसमें एक पक्षिये एक स्वमुदाय के लिए मुख्या परमुक जिला प्रिश्यद अधाच के लिए आरशित कर दिये गया लेकिन सदानों को छोड़ दिया गया यह सदान उसे बहुत आहत हुए इसके अलावे राज में OBC को 27 परतिसता आरक्षन मिलता था लेकिन उसको मांग था कि जो यहां के स्वर्ण है वो भी जनजाती के तरह है हमारी भासा संस्कृती सदानों की जनजातियों की तरह है तो 10 परतिसत केंदर सरकार ने EWS के तहट सवर्ण को आरक्षन दिया तो हमारा डिमांड है कि यहां के जो मुलवासी सदान में जो सवर्ण है उनको 10 10 परतिसत आरक्षन का लाव मिले इसके अलावे हम चाहते हैं कि सदान आयो का गठन हो सदान आयो का गठन होने से उनके विकास के लिए वो सरकार की उजना बनेगी और आयो के निरने पे सदानों को डेफलोमेंट के लिए काम होगा इसके अलावे हम बताना चाहते हैं कि लो चुकि उस से बिदान परिशत का गठन होगा और यहां मुल्वाशी सदाओं को भी बिदान सभा में इसके अलावे जो 14 लोग सभा का सीठ है उसको भी बढ़ा के 14 को 28 किया जाये और लोग सभा में मांगनी मनवाएंगे तब तक हम सांती से बैठने वाले नहीं हैं राज अंदर प्रसाद किंदेर ध्यक्त आहुती दिये और आज जल जंगल जमीन पर देखिए कि बाहर वालों का अधिकार है तो हमारा यही मांगे हैं कि जल जंगल जमीन में हमारा भी अधिकार हो साथ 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 प्रसासन में है ना सरकार में हमारी हमारी हमारे लोगों का परतिनी दितु हो आज देखिए लोग सभासत सीट हो राजे सभासीट हो बिदान सभासीट हो चाहे आप जितने भी पंचाय तस्तर पे देखिए है ना इसमें बाहर के लोग आकर के सीट ले ले लेते कब तक हम लोग खुड़ा साथे रहेंगे अब हम लोगा कम्प्लिट्रिस पुरे केंदर सरकार को भी बतलाते हैं राज सरकार को भी बतलाते हैं कि लोग सबा, राज सबा, बिदान सबा, पंचायत या फिर आप देखेगा कोई भी निकाय पर चुना होती है कि जार्खन राजिये में दो समुदाय रहते हैं एक आदिवासी और एक गैर आदिवासी तो गैर आदिवासी में हम लोग सदान लोग जो सदियों से रह रहे हैं और सदियों से रहने के पस्चात राज बनने के बाद हमारी जो इस्थिती है दाइनी इस्थिती है ये किसी से छुपी भी नहीं है लेकिन सरकारे बनती हैं बनत पाया है नियोजिन नितिलागों नहीं हो पाया है है ना जो रिजर्वेशन है उस रिजर्वेशन में हमारे जार्खंड के युवाओं को लाब मिलना चाहिए वहां पे बाहर के लोग उसका लाब उठा रहे हैं और हमारे ओभी सी की आरक्षन है अब देखिएगा केंदर सरकार का जो निर्देशा ने 36% होना चाहिए लेकिन आज यहां पे जार्खंड में घटा करके 14% पर दिया गया है जबकि आप जन संक्या के आदार के देखिएगा तो ओबी सी की संक्या 50% सदिक है तो हम लोगों की मांगे हैं कि 50% से अधिक होना चा इस तरह का भेद बावराज में क्यों किया जाए हम 65% है राज में और आदिवासी को जो यहां पे मुल्बू सुभधाएं मिल पा रही है उनको जो आरक्षन मिल रहा है उस वही आरक्षन के तोर पे हमें भी राज में हिस्सेदारी मिले और इन्होंने दो भाईयों की उधा परण देती हुए का कि राज में दो भाई है एक आदिवासी और दूसरे मुल्बासी सदान तो यदि हिसेदारी की बात की जाए तो हम दोनों को बराबर का खिस्सा दिया जाए विधान सवा की सीट की भी इन्होंने मांग किया कि विधान सवा की सीट को 160 बढ़ा कर किया ज इसके साथ ही मुलवासी सदान आयोग की भी गठन की मांग मुलवासी सदान मोर्चा के बैनर तले आज राजधानी राची के राजवोन के समक्ष सदान समुदाय के लोग कर रहे हैं फिलाल इस खबर में इतना ही अच्छे तमाम खबरों के लिए देखते रहे हैं न्यूजबाइस को